बस्तर दशेरा समेदी के अध्यक्ष वे सांसत दीपक बैस के दुआरा दर्भा वे मार्क केलदों में रत निर्मान व्रक्ष शदीपूर्टी हीतू पोधरोपन किया गया ग्यात होगी बस्तर का इतिहास एक दशेरा पर पिछले केई सु सालों से मनाते आ रहे इस दशेरा पर में एक परमुख परिमपरा रत परिक्रमा भी है जिसमें रत जो की चाहर चखे वे आठ चखे बनाने हितू परती वर्ष जंगलों से सेक्डों प्रिडो की किटाई की जाती है जो की रत बनाने के काम आता है जिससे की कही न कही वनों को नुकसान हो रहा है इसे देखते हुए इस समय बस्तर दशेर समयती है अध्यक्षव सांसत बस्तर दीपक बैज ने इतियासिक निड़ने लेते हुए का की रत बनाने के लिए जहां से लकड़ी लाएंगे उस जगे हम नई पोदे लगाएंगे जसे की जंगलों ko नुकसान ना हो और आगे भी रत बनाने है तो लगड़ी आसानी से मिल सके इस तरह से आज दर्भा और मारकेल दो में पांसु से अधिक ने पोदे लगाए गए सांसत बेर्ज ने कहा कि आने वाले समय में इस सेधिक पोधे लगाने की तियारी की जाएगी जगदलपूर से बास कि ठाकूर की रिपोर्ट प्राइमेटी नियूज बसरा कमिटी का यतियासिक निड़े हैं क्योंकि पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम रत बनाने के लिए जो लकड़ी जंगल से लाते हैं उनकी एवज में उनके छतिपूर्टी की रूप में हम लोग इस समय उसी पुना उसी जगह पर जाकर एक नए पोधे लगाने का हम लोगों ने संकल्प लिए थे और उसको हम लोग इस वर्ष पूरा कर रहे हैं ये बस्तर दसरा कमिटिक ले एत्यासिक नेड़े हैं निश्ची द्रूप से मैं बजिला परशाशन को बहुत बहुत बढ़ाई दूँगा क्योंकि हमारा बस्तर एत्यासिक दसरा पर हो है यहाँ पे हर साल कभी तो चार चक् प्षानोरा है तो इसको देखते हुए हम लोग उने इस समय नेड़े लिए कि हम लोग जो लकडी जंगल से काटके लाते हैं रत बनाने के लिए उसके एवाज में पुना हम जंगल जाकर पौदा हम नए पौदा लगाएंगे ताकि आने वाला 20-25-30 साल बार फिर वे नए पेड़ के रूप में तैयार हो जाए ताकि फिर अमारी परमपरा और रत बनते रहे और अमारी परमपरा ना तूटे हम लोग इसमें दो चीज़ को धियान रके यह पर्मपराओं को भी हम लोग ने दिहान में रखा हैं और हम लोग लकडी और लकडी को हम लोग एक नए पवदे के रूप में भी लगा रहें दाकि पर्यावरण और जंगल भी नुक्साना हो इस दोनों चीज को दिहान में रखते भी एत्यासिक नेड़ाय रहा बस्तर दस्र को हम लगा रहें तो कहीं न कहीं हम लोग लकडी कटाई के वज में दसरा में जो रत बनाते हैं उसके वज में एक छती